Lok Sabha चुनाव 2024 के तैयारियां हो चुकी हैं और गठबंधन के साथ साथ अन्य राजनीतिक पार्टी भी अपनी तैयारियां कर रही हैं। लेकिन जो सबसे बड़ी बात है वह है उत्तर प्रदेश की, क्योंकि अगर हम उत्तर प्रदेश की बात करें तो यहीं पे सबसे ज़्यादा सीटें हैं और गठबंधन के अंदर भी इसी बात को लेकर रार चल रही है कि आखिर कौन सी पार्टी कौन सी सीट लेगी और कौन सी पार्टी दूसरी सीट लेगी। यानी अगर देखा जाए तो एक तरफ से जो सूत्र हमारे बताते हैं कि कांग्रेस जहां उत्तर प्रदेश में 25 से 35 सीटों की मांग कर रही है, वहीं दूसरी तरफ समाजवादी पार्टी 10 से 15 सीटें से ज़्यादा देने के मूड में बिल्कुल भी नहीं है। अब हम बात करते हैं कि क्या होगा Kanpur की सीट का, क्योंकि Kanpur की सीट बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, पूरे उत्तर प्रदेश में महत्वपूर्ण सीट मानी जाती है और Kanpur Lok Sabha में दो सीटें आती हैं, जिसमें Kanpur नगर सीट है और अकबरपुर सीट है। तो सबसे पहले हम ये बात कर लेते हैं कि इस समय जो राजनीतिक गलियारों में चर्चाएं हो रही हैं कि कांग्रेस ने अपना एक तरह से विकल्प खुला रखा हुआ है, एक तरह से प्लान भी उसका तैयार है कि अगर समाजवादी पार्टी के साथ सीटों पर बात नहीं बन पाती है तो फिर वो बसपा के साथ यानी मायावती के साथ भी जा सकती हैं। अगर ऐसा होता है और अगर ये बात सही निकलती है तो फिर सबसे बड़ी बात यह है कि इसमें Kanpur की जो दो दो सीटें हैं उस पर कितना ज़्यादा फर्क पड़ेगा। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं अकबरपुर सीट की। अगर हम अकबरपुर सीट की बात करें तो बहुत पुरानी सीट नहीं है, 2009 से चुनाव उसमें चालू हुआ था और अगर 2019 के आंकड़ों की हम बात करें तो हालांकि ये सीट बीजेपी के पास गई थी, तकरीबन पाँच लाख इक्यासी हज़ार के आसपास बीजेपी के प्रत्याशी को वोट मिले थे। लेकिन अगर हम बात करें कांग्रेस और बसपा दोनों को जोड़कर तो बसपा को भी वहां से तीन लाख से ज़्यादा वोट मिले थे और कांग्रेस को एक लाख से ज़्यादा वोट मिले थे। यानी अगर दोनों को मिला लिया जाए तो भी हालांकि बीजेपी के प्रत्याशी से कम वोट मिलेंगे, लेकिन इन दोनों को मिलाकर जो संख्या होती है वो काफ़ी बड़ी हो जाती है। ऐसे ही हम बात करते हैं 2014 की। 2014 में भी तकरीबन चार लाख इक्यासी हज़ार के आसपास बीजेपी को वोट मिला था और बसपा और कांग्रेस को मिला लें तो ये आंकड़ा तीन लाख के को क्रॉस कर जाता है। यानी यहाँ पर भी अकबरपुर सीट पर 2014 के हिसाब से भी अगर ये दोनों का गठबंधन होता है तो वोट ज़्यादा मिलने की उम्मीद है। अगर हम तीसरी बात करें तो 2009 की, तो 2009 में हालांकि पहली बार Lok Sabha सीट के चुनाव हो रहे थे वहाँ पर और कांग्रेस ने ये सीट जीती थी, लेकिन इसके बावजूद कांग्रेस और अगर बसपा की हम बात कर लें तो एक बानवे और एक साठ यानी तकरीबन साढ़े तीन लाख के आसपास ये पूरा आंकड़ा जाता है। और इस हिसाब से भी देखा जाए तो अकबरपुर सीट पर कांग्रेस और बसपा का जो गठजोड़ है वो ज़्यादा सीटों के संकेत दे रहा है।
हालांकि अब हम बात कर लेते हैं कि आज का क्या सिनेरियो है, क्योंकि 2019 से 2024 आ गया है। तो सबसे बड़ी बात यह है कि समाजवादी पार्टी की अगर हम बात करें तो वो यहाँ पर कहीं पे दिखाई नहीं पड़ती है। और अगर कांग्रेस और बसपा की जो अभी हम बात कर रहे हैं उसकी बात करें तो दोनों पार्टियों में एक बहुत बड़ा फ़र्क है। बसपा के साथ कभी भी प्रत्याशी महत्वपूर्ण नहीं रहा है, हमेशा पार्टी महत्वपूर्ण रही है। उनका अपना कोर वोट बैंक है और वो वोट बैंक अकबरपुर सीट पर काफ़ी ज़्यादा है। इस बात का फ़ायदा हमेशा से बसपा को मिलता रहा है और शायद इसीलिए इस सीट पर बसपा हमेशा से नंबर दो पे रही है। तो यहाँ पर कोई प्रत्याशी का चेहरा, कोई कद्दावर चेहरा बसपा का नहीं है, लेकिन वो जिसको भी अगर खड़ा करती है तो वो एक कद्दावर चेहरा हो जाता है। और रही कांग्रेस की बात, तो कांग्रेस के पास ऐसा कोई प्रत्याशी का चेहरा बड़ा नहीं है जिसके लिए कहा जा सके कि वो पार्टी को चुनाव जिता सकता है, क्योंकि कांग्रेस के नाम से ज़्यादा कांग्रेस के जो प्रत्याशी हैं उनके नाम पर वोट पड़ते हैं। इसलिए ये एक बहुत बड़ा फ़र्क है अगर प्लान बी के तहत अकबरपुर सीट पर कांग्रेस और बसपा का गठबंधन होता है। अब अगर हम बात कर लेते हैं कानपुर नगर की सीट की, तो कानपुर नगर की सीट पर समाजवादी पार्टी को हमेशा से बहुत कम वोट मिले हैं और कांग्रेस ने तो इस सीट पर कई बार अपनी जीत भी दर्ज कराई है और उसके साथ साथ जो बसपा है उसको भी काफ़ी हद तक वोट मिले हैं। अगर हम 2019 की बात करें तो कांग्रेस को तकरीबन सवा तीन सौ के, सवा तीन लाख के आसपास वोट मिले थे और उस समय बसपा ने चुनाव नहीं लड़ा था, लेकिन समाजवादी पार्टी को मात्र अड़तालीस हज़ार वोट मिले। उसी तरह से 2014 को अगर देखा जाए तो बसपा को एक लाख के आसपास वोट मिले थे, कांग्रेस को भी ढाई लाख के आसपास वोट मिले थे। यानी अगर दोनों को मिला लिया जाए, जो प्लान बी की बात हो रही है, तो साढ़े तीन लाख के आसपास 2014 के भी आंकड़े जा रहे हैं। अगर हम 2009 की बात करें तो कांग्रेस को वो फिर से वही तकरीबन सवा दो लाख के आसपास, हालांकि बसपा को उस समय पचास हज़ार के आसपास ही वोट मिल पाए थे, लेकिन समाजवादी पार्टी को उससे भी कम वोट मिले थे, यानी तकरीबन चौंतीस हज़ार के आसपास। तो अगर इस हिसाब से देखा जाए तो कांग्रेस और बसपा इन दोनों के गठबंधन की सीट, तो कानपुर की जो दोनों सीटें हैं वो कहीं ना कहीं ज़्यादा वोट के आंकड़ों की तरफ इशारा कर रही है। और अगर हम कानपुर नगर की अभी की बात करें तो यहाँ पर भी वही स्थिति है। बसपा के लिए कोई प्रत्याशी की बात नहीं है, पार्टी जिसको खड़ा करेगी उनका जो कोर वोट बैंक है वो उधर ही जाता है। और अगर कांग्रेस अपना प्रत्याशी खड़ा करती है तो हमने पहले भी आपको बताया था कि यहाँ पर जो लगातार चुनाव जीतते आ रहे थे श्री प्रकाश जायसवाल, वो काफ़ी वृद्ध हो चुके हैं, उनका स्वास्थ्य भी गवारा नहीं कर रहा, तो शायद इस बार वो खुद भी चुनाव ना लड़ें, पार्टी भी उनको टिकट नहीं दे, और अगर किसी युवा चेहरे को टिकट देती है और बसपा के साथ गठबंधन होता है तो ये मान के चला जा सकता है कि इन दोनों का गठबंधन कहीं ना कहीं कांग्रेस और समाजवादी पार्टी के गठबंधन से ज़्यादा वोट बैंक ला सकता है। हालांकि अब ये सारे आंकड़ों की बात है और ये सब भविष्य के गर्त में है कि क्या होगा, और ये तभी पता चल पाएगा जब गठबंधन होता है, किसके बीच में होता है, प्लान बी का काम करता है कांग्रेस का या प्लान ए पे ही समाजवादी पार्टी के साथ जाते हैं, और फिर उसके बाद जो भी प्रत्याशी खड़ा होता है वो कितनी जीत दर्ज करा पाता है, ये सब अभी भविष्य के गर्त में है। कैमरामैन शारिक खान के साथ अनुराग अग्रवाल, टीवी नाइन, Kanpur.